So hi guys, I hope आप सब लोग बढ़िया होंगे और मार्केट की क्विक अपडेट ले लेते हैं। फिलहाल finally BTC is showing a positive move, जहां पे हमें फिलहाल बीटीसी $21,400 तक जाता हुआ दिखाई दिया, लेकिन बहुत मेजर रेजिस्टेंस के पास फिलहाल वहां पे बीटीसी फिर से थोड़ा बहुत वीक दिखाई दे रहा है। बीटीसी एंड मार्केट को बहुत ही अच्छी कोई न्यूज़ चाहिए होगी। ऑलरेडी मार्केट के अंदर कुछ कुछ अच्छी डिसेंट न्यूज़ आ रही है, जैसे कि पॉलीगॉन का यूज़ करना, इंस्टाग्राम के साथ यूज़ करना, और भी बहुत सारे jp morgan की न्यूज़ आ रही है और भी बहुत सारी अच्छी न्यूज़ आ रही है जहां पे क्रिप्टो को मास अडॉप्शन की बातें काफ़ी ज़्यादा करी जा रही है, जो कि लॉन्ग टर्म विजन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी है। लेकिन अगर हम देखें कुछ ऑल्ट कॉइन जैसे कि मेजर करेंसीज जैसे मैटिक, जैसे एलआरसी, थेटा, बीएनबी और कुछ अच्छी और मेजर कॉइन्स ने कुछ अच्छी रैली दिखाई है, लेकिन मोस्ट ऑफ द कॉइन्स अभी तक उन्होंने अच्छी रैली नहीं दिखाई है। इन सबको रैली दिखाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा बीटीसी का $21,500 को ब्रेक करना, कंसिस्टेंट रहना $21,500 के ऊपर, और उसके बाद 22,500 को ब्रेक करना। 22,500 अगर ब्रेक होता है और अगर हम 23,000 के ऊपर स्टेबल रहते हैं वन डे टू डेज के लिए, that will be the time जहां पे ऑल्ट कॉइन शूट कर सकते हैं। और मैंने आपको बताया था कि अगर मार्केट ऊपर जाती है तो मेरा सिंपल सा, जब मार्केट 10, 15, 20% अगर ऊपर हो जाएगी, मैं शायद रैली मिस कर दूंगा 15-20% प्रॉफिट की, लेकिन उसके बाद मैं ऊपर एंट्रीज लूंगा क्योंकि यहाँ पे मार्केट के अंदर एक मोमेंटम दिखाई दे रहा हो सकता है। तो फिलहाल मैं सिर्फ उसका वेट कर रहा हूं। अगर वो होता है तो मैं छोटी मोटी एंट्रीज दोबारा शॉर्ट टर्म के लिए लूंगा जहां पे मैं प्रॉफिट बनाने की कोशिश करूंगा। बट स्टिल फुली इन करना अपनी जो 25% की एंट्री मेरी रहती है, जिसको मैंने लेना था 12 से 16 हज़ार डॉलर के लिए, अभी फिलहाल वो नहीं हुआ है, तो उसको मैं फिलहाल अभी भी एंट्री नहीं लेने वाला हूं अनलेस एंड अनटिल कोई अच्छा रीजन मेरे को मिले और पैसा इन्वेस्ट करने का। अभी बहुत ज़बरदस्त रैली देखने को मिली नहीं है। और सबसे इंपॉर्टेंट हम लोगों के लिए जानना ये है कि अगर रैली जो आई है क्या हम उसके ऊपर प्रॉफिट बुक कर रहे हैं? आंसर विल बी नो, क्योंकि हमारे ये जो ऑल्ट कॉइन है जैसे फॉर एग्जाम्पल मैटिक, मैटिक को अगर मैंने पॉइंट फिफ्टी फाइव पे हमने एस आई पी बाई किया था और आज चल रहा है वन पॉइंट ट्वेंटी डॉलर्स, यानी कि वो हंड्रेड एंड ट्वेंटी परसेंट अप है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर देता हूँ तो जो 2025 या 24 का मैंने एम लिया हुआ है जहां पे मैं उसको पाँच डॉलर, आठ डॉलर, दस डॉलर देखता हूं, वो टारगेट तो मेरा फेल हो जाएगा बिकॉज वो रैली मेरे हाथ से मिस हो सकती है। अगर मैं अभी प्रॉफिट बुक कर लेता हूं तो आंसर इज अभी हम प्रॉफिट बुक कर ही नहीं रहे हैं। यहाँ पे हमारे को शॉर्ट टर्म न्यू एंट्रीज के ऊपर एक अच्छा प्रॉफिट हो सकता है अगर बीटीसी 22,500 को ब्रेक करता है तो वॉल्यूम भी दिखाई देनी स्टार्ट हो सकती है। अभी वॉल्यूम आई है मार्केट के अंदर लेकिन वो स्टे नहीं कर रही है।
ट्रैप भी हो सकता है और 14 तारीख को 14 को अगली न्यूज़ भी है, इवेंट ग्लोबल इवेंट भी है, जिसके ऊपर हमारे को ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मिड टर्म इलेक्शन भी है। मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि मार्केट फिलहाल पॉजिटिव साइड पे हो जाए। रीज़न बीइंग बहुत ज़्यादा बोर हो गए हैं and being very honest frustration भी, फ्रस्ट्रेशन मोड ऑलरेडी ऑन हो चुका है, जहां पे फिलहाल ना आप शायद ज़्यादा ट्रेडिंग कर रहे हो, ना मैं ज़्यादा ट्रेडिंग कर रहा हूँ, ना ज़्यादा मैं स्टडी कर रहा हूँ नए ऑल्ट कॉइन, नए प्रोजेक्ट्स के बारे में, जहां पे मैं अच्छी रैली निकाल पाऊँ, अच्छा प्रॉफिट निकाल पाऊँ। तो उससे बेटर है कि हम ऐसे खाली बैठा रहे कि मार्केट ऊपर चली जाए और हमारे को एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिले जहां पे हम ट्रेड करना स्टार्ट कर पाए और जेन्युइनली एवरी सिंगल डे हम एक अच्छा प्रॉफिट निकाल पाए। लेकिन वो माहौल फिलहाल तब तक नहीं बनेगा जब तक बीटीसी 22,500 को कन्वीनियंटली ब्रेक नहीं करता और उसके ऊपर स्टे नहीं करता फॉर नेक्स्ट 24 आवर्स। अगर ऐसा होता है तो रैलीज देखने को मिल सकती है, अदरवाइज ऐसा शायद ना हो। और अभी यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन चल रहा है, बहुत हैवी रेजिस्टेंस है 21,500 700 तक और उसके बाद 22,500 तक बहुत ज़बरदस्त रेजिस्टेंस है, जिसको ब्रेक करने के लिए न्यूज़, इवेंट्स, कुछ पॉजिटिव साइड इम्पैक्ट चाहिए मार्केट को, तभी ये सारा जोन ब्रेक होगा और शॉर्टर जो है वो बहुत सारे लिक्विडेट होंगे। लेकिन अभी फिलहाल ऐसा होगा कि नहीं होगा वो सिर्फ मार्केट बता सकती है, न्यूज़ एंड इवेंट बता सकते हैं। फिलहाल हमें सिर्फ वेट करना चाहिए, क्योंकि अभी अगर आपने जो लॉन्ग टर्म एंट्रीज ली है उसके ऊपर आप प्रॉफिट तो बुक कर नहीं सकते। शॉर्ट टर्म जो एंट्रीज ली थी वो अभी जो मेजर कॉइन्स है सिर्फ उन्हीं के अंदर थोड़ी बहुत रैली दिखाई दी है, लेकिन जो छोटे ऑल्ट कॉइन है उनके अंदर अभी भी खास रैलीज नहीं दिखाई दी है। वो तभी दिखाई देगी जब मार्केट के अंदर एक डिसेंट वॉल्यूम और मार्केट के अंदर एक फोमो क्रिएट होगा। तो उस फोमो को क्रिएट होने का थोड़ा सा वेट करते हैं, 10-15% ऊपर एंट्री लेंगे, लेकिन एटलीस्ट हम सेफ तो होंगे, हम ट्रैप में तो नहीं फंस रहे होंगे। हो सकता है अभी आज 21,500 बीटीसी ने लगाया है, उसके बाद दोबारा से बीटीसी दोबारा वही 20,000 वाले जोन में चला जाए तो मार्केट जो रिकवर करी है वो भी वापसी हो जाएगा। और एट द एंड अगर हमने फोमो के अंदर अभी फिलहाल जो छोटा सा फोमो क्रिएट हुआ है उसके अंदर अगर हम एंट्री ले लेंगे तो हो सकता है दोबारा से रिवर्सल हो जाए। और फिर वो जो आप वीडियो प्ले करते हो, वीडियो देखते हो, इसके अंदर कहते हैं कि जैसे ही मैं मार्केट के अंदर कॉइन को बाय करता हूं मार्केट गिर जाती है, जैसे ही मैं मार्केट के अंदर कॉइन को सेल करता हूं मार्केट बढ़नी स्टार्ट हो जाती है। तो ऐसा भी हो सकता है। तो अभी थोड़ा सा पेशेंस दिखाने की ज़्यादा जरूरत है। Frustration mode, boring mode already on हो चुका है फॉर श्योर। elon musk की अगर हम बात करें तो near about seven seventh of November के आसपास कहा जा रहा है Doge coin की भी कोई न्यूज़ आ सकती है, जो कि हो सकती है कि Doge coin शायद एक्सेप्ट हो जाए ट्विटर की वेरिफिकेशन के लिए, अगर आपको वेरिफिकेशन टिक मार्क हो। लोगों का कहना है सर ऐसा नहीं हो सकता, तो मैं सिंपल सा एक चीज ऐड ऑन करना चाहूंगा। वन ऑफ द ऑप्शन हो सकता है Doge coin can be a payment method for this subscription.
आप डॉज कॉइन पे करो और डॉज कॉइन से पे करो सब्सक्रिप्शन फीस, ऐसा हो सकता है। आपने क्रेडिट कार्ड से पे करो, डेबिट कार्ड से पे करो, और भी डिफरेंट डिफरेंट वेज हो सकती है। और one of the option can be Doge coin. अगर ऐसा होता है तो डॉज कॉइन के अंदर रैली भी देखने को मिल सकती है। नजर रखना, दीवाना है फिलहाल एलॉन मस्क डॉज कॉइन का, और उसके लिए उसने बहुत कुछ किया है। और ऐसा कह सकते हो अपने पैसे को रिकवर करने के लिए डॉज कॉइन के अंदर आने वाले समय के अंदर रैली जरूर देखने को मिल सकती है, तो उसके ऊपर नजर जरूर रखना। अगर एक डंप आ जाए तो उसको लंबे टाइम के लिए अपने पोर्टफोलियो के अंदर रख सकते हैं फॉर वही थ्री एक्स फाइव एक्स जैसा प्रॉफिट, जो कि हम बाकी ऑल्ट कॉइन से भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं, तो उससे आप भी उसके अंदर भी हम एक्सपेक्ट कर पाएंगे। और अब हम 80-85% टॉप से डाउन है, तो येस टेंशन भी फिलहाल हमारे को काफी उसके ऊपर कम है। बाकी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। जैसे ही कोई नेक्स्ट अपडेट आएगी, जब मैं एंट्री लेने की कोशिश कर रहा हूँ, I will even try to update you guys. जो भी ऑल्ट ऑप्शन मेरे को मिलेगा ऑल्ट कॉइन के अंदर, वो भी मैं आप लोगों के साथ वीडियोस के अंदर जल्दी से शेयर करूंगा, जैसे ही कोई भी अपॉर्चुनिटी मार्केट के अंदर दिखाई देगी। फिलहाल पेशेंस का गेम चल रहा है और पेशेंस ही रखनी ज़्यादा समझदारी है, रेदर देन फंसने के लिए, रेदर देन हम फंस जाए एक ट्रैप के अंदर। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Till then bye bye, take care and have fun, and make sure video को लाइक करना मत भूलिएगा और अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में करना मत भूलिएगा।